तो हम देखते हैं कि पूरी दुनिया नॉर्थ और साउथ में बढ़ चुकी है और उन दोनों के बीच एक बहुत बड़ी वॉर हो रही है, जिसमें रोज कई जानें जाती हैं, लेकिन कोई भी हार मानने को तैयार नहीं है। फिर नॉर्थ जीतने के लिए ह्यूमंस पर एक्सपेरिमेंट करके उन्हें इनकारनेट में बदलने लग गए, जो कि एक तरह के मॉन्स्टर बीस्ट है। फिर हम हमारी कहानी के हीरो वैंग को देखते हैं, जिसे एक एक्सपेरिमेंट से मिथिकल बीस्ट की पावर मिली है, जो कि एक वाइट वुल्फ में बदल सकता है। जल्द ही इनकारनेट बीस्ट की मदद से वॉर एंड हो जाती है, लेकिन जल्द ही सभी इंसान समझ जाते हैं कि वो अब उन लोगों को ज़्यादा दिनों तक अपने कंट्रोल में नहीं रख पाएंगे जिनके पास बीस्ट बनने की पावर है। तो सभी इंसान इनकारनेट को मारने का फैसला करते हैं। जब इनकारनेट उनके काम के नहीं थे क्योंकि वॉर खत्म हो चुकी थी, तो उन्होंने गॉड किलिंग बुलेट बनाई और सभी को खत्म करने लगे। फिर कुछ टाइम के बाद एक कीमती मिनरल स्टोन मिला, जिसके लिए फिर से वॉर स्टार्ट हो गई। कुछ ही टाइम में नॉर्थ वॉर हारने लगा, इसलिए उन्होंने फिर से इनकारनेट को वॉर में उतारने का फैसला किया। जल्दी मॉन्स्टर्स की पावर अपनी साइड होने की वजह से नॉर्थ फाइट जीतने लगी, लेकिन एक दिन बीस्ट मॉन्स्टर्स में से एक अपने ऊपर से कंट्रोल खो देता है और नॉर्थ के लोगों पर ही अटैक करने लगता है। वेंक, जो कि इनकारनेट्स का कैप्टन है, वो अपने साथी के पास जाता है जिससे अपने ऊपर से कंट्रोल खो दिया। वो वेंक से मदद मांगता है उसे वापस नॉर्मल करने के लिए, लेकिन तभी नॉर्थ की आर्मी उस बीस्ट पर अटैक कर देती है, जिससे वो मर जाता है। पर हम देखते हैं कि सभी इनकारनेट सोल्जर साथ बैठते हैं। तभी उनमें से एक लेडी एलन बताती है कि जिसने अपने ऊपर से कंट्रोल खोया उसने एलन को अपनी बिगड़ती हालत के बारे में बताया था, लेकिन एलन कुछ नहीं कर पाई क्योंकि उसे नहीं पता था कि क्या करना चाहिए। उसके पास ने उसके ऊपर कंट्रोल कर लिया, जिससे वो पूरा बीस्ट बन गया। फिर वैंग सभी को एक स्पीच देता है और कहता है कि वो सभी इंसान है, उनमें से कोई बीस्ट नहीं है, लेकिन जो उसके साथ हुआ है वो उन सभी के साथ हो सकता है, इसलिए ऐसा कुछ होने से पहले उन्हें अपने आप को खत्म करना होगा। फिर हम वॉर में देखते हैं सभी इनकारनेट्स अपनी पावर यूज करने से डर रहे थे, इसलिए वो सभी वॉर भी हारने लगते हैं। कुछ हफ्तों बाद हम देखते हैं कि वॉर खत्म होने वाली थी, लेकिन सभी इनकारनेट परेशान थे क्योंकि वो अपने साथियों को लगातार खो रहे थे। उनका हौसला बढ़ाने के लिए वैंक सभी से वादा करता है कि वो एलन से अपने दिल की बात कह देगा। ये सुनकर सभी बहुत खुश हो जाते हैं क्योंकि सभी चाहते थे कि वैंक और एलन दोनों एक हो जाएं। उसी रात हम देखते हैं कि वैंक एलन के पास जाता है और एलन उससे बाहर बात करने की कहती है। फिर एलन बताती है कि वॉर पहले ही खत्म हो चुकी है, नॉर्थ और साउथ दोनों के बीच समझौता हो चुका है, लेकिन उस समझौते में कहीं भी इनकारनेट्स का नाम नहीं है क्योंकि सभी मिलकर इनकारनेट को खत्म करने वाले हैं। यह सुनकर वैंक हैरान हो जाता है, लेकिन तभी एलन वैंक को शूट कर देती है। फिर वह बताती है कि अगर किसी ने इनकारनेट्स को खत्म करने की कोशिश की तो वो सभी अपने बीस्ट पर से अपना कंट्रोल खो देंगे और इंसानियत के लिए सबसे बड़ा खतरा इनकारनेट्स बन जाएंगे। फिर एलन बताती है कि उन सभी इनकारनेट्स को मारना होगा क्योंकि इसके अलावा सभी को बचाने का कोई रास्ता नहीं है। वो बताती है कि वैंक काइंड है, इसलिए वो उसे रोकने की कोशिश ज़रूर करता, इस वजह से एलन ने वेंग को सबसे पहले खत्म करने का डिसाइड किया। तभी वेंग का बचपन का दोस्त केन भी वहां आता है, जो कि एलन के प्लान में उसके साथ था। लेकिन तभी हम देखते हैं कि केन एलन को धोखा देता है और उसे शूट कर देता है। वेंग अपना होश खोने लगता है और बेहोश होते हुए केन को हंसते हुए देखता है। दो महीने बाद वेंग होश में आता है और अपने आप को मिलिट्री हॉस्पिटल में पाता है। पर आर्मी ऑफिसर लीजा उसे बताती है कि इनकारनेट सोल्जर को खत्म करने का ऑर्डर दे दिया गया था, जिससे वो सभी नाराज हो गए और अपनी मर्जी से भाग गए और साथ ही उसी दिन से केन का भी कोई पता नहीं है। वेंग अपने बचपन के दोस्त से धोखा खाकर पूरी तरह से टूट चुका था और सभी इनकारनेट्स को खत्म करने का फैसला करता है और उन्हें ढूंढने निकल जाता है। फिर हम देखते हैं कि वेंक अपने सोल्जर दोस्त एडी तक पहुंच जाता है, जो वेंक से कहता है कि इनकारनेट की पावर की वजह से वो किसी की भी जान ले सकता है। वेंक उसे कहता है कि इनकारनेट को इस दुनिया में रहने का कोई हक नहीं है, इसलिए उन्हें मर जाना चाहिए। वेंक एडी से फाइट कर वेंक एडी से फाइट करता है और अपना स्पेयर एडी को मारता है, जिसमें एक डेथ बॉम्ब लगा था, जिससे वेंक एडी को खत्म कर देता है। कुछ दिन बाद वेंक बैंक्रॉप के टाउन में पहुंचता है उसे मारने के लिए। हालांकि बैंक्रॉप का अपने ऊपर बहुत अच्छा कंट्रोल था, लेकिन फिर भी वेंक को उसे मारना पड़ता है। फिर हम देखते हैं कि वेंक एक कैफे में बैठा होता है, तभी अचानक से एक लड़की आती है जो वेंक को शूट कर देती है, लेकिन नॉर्मल बुलेट से इनकारनेट को कुछ नहीं हो सकता था। फिर वेंक उस लड़की को लोगों से दूर लेकर जाता है और उससे सवाल पूछने लगता है। फिर वो लड़की बताती है कि उसका नाम युमिका है और वो बैंक्रॉप की बेटी है, साथ ही वो बैंक से अपने फादर की मौत का बदला लेना चाहती है। तभी वैंक को एक और सोल्जर फ्रेंड डैनी की याद आती है। फिर वैंक डैनी को मारने के लिए निकल जाता है और युमिका को दूर रहने को कहता है। फिर हम देखते हैं कि वैंक डैनी तक पहुंच जाता है और उसे उसका क्राइम बताता है, जो कि अमीर लोगों से उनका सोना और पैसा लूटना था। लेकिन तभी युमिका वैंक के सामने आ जाती है और उसे डैनी को कुछ ना करने को कहती है। डैनी भी अपनी बीस्ट फॉर्म में बदल जाता है और वैंक पर अटैक करने लगता है, लेकिन वैन काफ़ी फास्ट था और डैनी के कंधे पर आ जाता है और अपने बोम स्पेयर की मदद से डैनी को बहुत ज़्यादा घायल कर देता है। वैंक डैनी को पूरी तरह से ख़त्म करने के लिए उसके सामने आता है। फिर डैनी बताता है उसने ये सब सिर्फ इस वजह से किया क्योंकि उसका विलेज बहुत ज़्यादा गरीब है और वो एक कॉफ़ी भी नहीं खरीद सकते, लेकिन वैंक डैनी को ऐसे ही छोड़ नहीं सकता था, इसलिए वो उसे शूट करके ख़त्म कर देता है। वैंक जाने लगता है, लेकिन युमिका उसे रोकती है और पूछती है कि क्या वो अपने और दोस्तों को मारने जा रहा है। वैंक बताता है कि अगर कोई भी बीस्ट में बदलता है तो उसे मरना ही होगा। तो युमिका भी वैंक के साथ जाने को कहती है और वैंक उसे रोक नहीं पाता। फिर वो दोनों एक टाउन में पहुंचते हैं जहां एक इनकारनेट सभी के घर तोड़कर एक कैसल बना रहा है। दूसरी तरफ इनकारनेट सभी टाउन के लोगों को कहता है कि एनिमे आने वाला है तो सभी वॉर के लिए तैयार हो जाओ। लीसा वैंक को बताती है कि उन्हें इस इनकारनेट को ख़त्म करना होगा, क्योंकि अगर ऐसा नहीं हुआ तो कैसल बनाने के लिए वो सभी को बेघर कर देगा। वैंक लीजा से कहता है कि वो आज रात ही इनकारनेट से फाइट करने जाएंगे। उसी रात वैंक युमिका के साथ कैसल के सामने पहुंच जाता है और अंदर जाने लगता है। कैसल में युमिका का पैर एक ट्रैप पर पड़ जाता है और उसकी वजह से वो लगभग दो हिस्सों में कट गई थी, लेकिन वैंक उसे बचा लेता है। फिर युमिका इस इनकारनेट के बारे में पूछती है। वैंक बताता है कि उसका नाम थियो है और साथ ही वो एनिमे से काफी ज्यादा डरता है और इसी की वजह से थियो ने कैसल में इतने सारे ट्रैप लगा रखे थे जिससे उसके पास कोई पहुंच ना पाए।
फिर वैंक यूमिका को एक ट्रैप में बंद कर देता है और आगे फाइट के लिए अकेले निकल जाता है। फिर वैंक थियो के पास पहुंचता है। थियो पहले की तरह ही डरने लगता है और अपनी टॉप से वैंक पर अटैक कर देता है। थियो वैंक को खत्म करने ही जा रहा होता है कि इतने में वैंक अपने व्हाइट वुल्फ में बदल जाता है। वैंक इतना ज्यादा फास्ट हो चुका था कि थियो का कोई भी ट्रैप उसे छू भी नहीं पा रहा था। फिर वैंक थियो के एक ट्रैप की मदद से हवा में जाता है और अपने नुकीले पंजों की मदद से थियो का आर्मर तोड़ते हुए उसे घायल कर देता है। फिर वैंक थियो के आखिरी शब्द सुनता है और उसे शूट कर देता है। कुछ दिनों के बाद वैंक ट्रेन से ट्रेवल करके इनकारनेट के पास जा रहा होता है, लेकिन रास्ते में ही लीजा उसकी ट्रेन रुकवा देती है और एक बहुत ज़्यादा बड़े इनकारनेट जिसका नाम बिहीमात है उसके बारे में बताती है, जो सीधा एक पुल की तरफ जा रहा है और वो पुल साउथ और नॉर्थ को जोड़ता है। वैंक बेहमात को रोकने के लिए निकल जाता है और आर्मी के साथ मिलकर बेहमात को घायल कर देता है, जिससे वो आगे न बढ़ पाए। लेकिन हमें पता चलता है कि बेहमात के इतने बड़े होने की वजह से उसे मारने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा। उसे रात यूमिका वैंक से बेहमात को न मारने की कह रही होती है, लेकिन तभी एक बड़ा ब्लास्ट होता है और बेहमात उठ जाता है और फिर से पूल की तरफ जाने लगता है। वैंक अपनी वुल्फ फॉर्म में आकर उसे रोकने की कोशिश करता है और तभी बहुत बड़े ब्लास्ट से चट्टानें बेहमात के ऊपर गिरा दी जाती हैं। बेहमात फिर भी अपनी पूरी कोशिश करके आगे बढ़ रहा होता है। तभी सामने की एक चट्टान टूटती है जिससे समंदर दिखने लगता है। फिर हम फ्लैशबैक का एक सीन देखते हैं जहां आरडीओ, जो कि ज्यादा बोलता नहीं था किसी से भी, लेकिन उसे जिंदगी में एक बार समंदर जरूर देखना था। जैसे ही बेहमात को समंदर दिखता है वो अपने आप जमीन पर गिर जाता है। कुछ दिन बाद वैंक और उसके साथ ही एक टाउन में पहुंचते हैं जो कि एक इनकारनेट की वजह से परेशान है। नेक्स्ट एक लड़की को मार दिया गया था। एक बच्चा कहता है कि उसे पता है कि जो कुछ भी हुआ था, लीजा उससे इन्फॉर्मेशन निकालने की कोशिश करती है, लेकिन वो बच्चा भाग जाता है। फिर यूमिका उस बच्चे के पास जाती है, लेकिन तभी वहाँ वो इनकारनेट गॉर्गोयल आ जाता है और यूमिका पर अटैक कर देता है, लेकिन तभी वहाँ वेंक भी आ जाता है और यूमिका को बचा लेता है। उसी रात वेंक गॉर्गोयल के पास जाता है उसे खत्म करने के लिए, लेकिन वो वेंक को गॉड किलर बुलेट से शूट कर देता है, जिसकी वजह से वेंक जमीन पर गिर जाता है। गारगोयल यूमिका को मारने ही जा रहा था, तभी वेंक वो बुलेट अपने अंदर से निकालता है और वुल्फ फॉर्म में आकर अपना हाथ गारगोयल के चेस्ट के आर पार कर देता है और फिर उसे पूरी तरह से ख़त्म कर देता है। लेकिन तभी वहाँ केन आ जाता है और यूमिका को किडनैप कर लेता है। फिर वेंक को एक पार्टी का इनविटेशन देकर चला जाता है और जाते हुए कहता है कि अगर वो नहीं आया तो यूमिका को मार दिया जाएगा। फिर हम देखते हैं कि केन की बताई जगह पर वेंक पहुंच जाता है और देखता है कि वहां बहुत सारे अमीर लोग आए थे, साथ ही बहुत सारे इनकारनेट भी वहां थे जिन्होंने वेंक को घेर लिया था। अगले ही पल सभी मॉन्स्टर्स में बदल जाते हैं और सभी नॉवेल्स को मारने लगते हैं। वेंक उनसे फाइट करने की कोशिश करता है, लेकिन वो बहुत सारे थे इसलिए वेंक फाइट नहीं कर पा रहा था। तभी वहाँ बहुत सारे सोल्जर्स आने लगते हैं जो वेंक की मदद करते हैं इनकारनेट को मारने में। एक सोल्जर केन पर कैनन से अटैक करता है जिससे उसके चेस्ट में एक होल बन जाता है। वेंक मौके का फायदा उठाते हुए बॉम्ब स्पेयर केन को मार देता है और केन को ब्लास्ट कर देता है, लेकिन केन अपनी पास की मदद से ठीक हो जाता है। फिर केन यूमिका को शूट कर देता है, जिससे वेंक को एलन की मौत का सीन याद आ जाता है और वो एक बड़े व्हाइट वुल्फ में ट्रांसफॉर्म हो जाता है और अपने ऊपर से कंट्रोल खो देता है। फिर वो सिटी के ऊपर से उड़ता हुआ चला जाता है। दो हफ्ते बीत जाते हैं और उस दिन के बाद वेंक को किसी ने नहीं देखा था।
हम देखते हैं कि वैंग कितने दिनों बाद होश में आता है और अपने आप को किसी बर्फीली जगह के बीच में पाता है और वैंग को कुछ याद नहीं था कि वो कैसे आ गया। वैंग कुछ दूर चलता है तभी एक वुल्फ बिल्कुल वैंग की तरफ उसके सामने आ जाता है और उससे फाइट करने लगता है। वो वुल्फ वैंग से ट्रांसफॉर्म होने को कहता है, लेकिन वैंग याद करता है कि जब वो लास्ट बार ट्रांसफॉर्म हुआ था तो एक बड़े वर्ल्ड बीस्ट में बदल गया था। वैंग ऐसे ही वुल्फ से फाइट करने लगता है, लेकिन वैंग काफी वीक था फाइट करने के लिए, लेकिन फिर भी वैंग एक बुलेट वुल्फ को शूट कर देता है, लेकिन फिर भी वुल्फ वैंग से फाइट कर रहा होता है। आखिर में वुल्फ वैंग को हरा देता है और जाते हुए कहता है कि वो उसे ट्रांसफॉर्म करा कर रहेगा और वैंग बेहोश हो जाता है। कुछ देर बाद वैंग फिर से फाइट वाली जगह पर जाता है और वुल्फ को फाइट के लिए चैलेंज करता है, लेकिन इस बार वैंग ट्रांसफॉर्म हो जाता है और उस वुल्फ को बहुत बुरी तरह से पीटने लगता है। लेकिन फिर से वैंग को अपनी व्हाइट वुल्फ वाली फॉर्म याद आता है और वो फिर से ह्यूमन फॉर्म में आ जाता है। वुल्फ वैंग को फिर से मारने लगता है और उसे बेइज्जत करते हुए उसके चेस्ट पर लात मारने लगता है, लेकिन तभी वहाँ वही सोल्जर्स आ जाते हैं जो पहले केन की पार्टी में आए थे, जिसकी वजह से उस वुल्फ को भागना पड़ता है। लेकिन जहाँ वैंग लेटा होता है वो जगह टूटती है और वो नीचे गिर जाता है। कुछ देर बाद वैंग होश में आता है और अपने पास युमिका को पाता है। युमिका से कुछ बातें करने के बाद वैंग पूरी तरह से तैयार था वुल्फ से फाइट करने के लिए और अपने पुराने दोस्त को खत्म करने के लिए। जाते हुए युमिका से कहता है कि चाहे वो बीस्ट में ही क्यों ना बदल सकते हो, फिर भी वो सभी इंसान हैं और उन्हें जीने का पूरा हक है। वैंग फिर से वुल्फ के सामने आ जाता है और वो उसके ऊपर अटैक करने आगे बढ़ता है, लेकिन तभी युमिका सामने आ जाती है और वुल्फ को शूट कर देती है। पर वैंग भी ट्रांसफॉर्म होता है और वुल्फ को पूरी तरह से खत्म कर देता है और इसी के साथ वो अपने एक और पुराने दोस्त को भी मार देता है। सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं कि केन कुछ इनकारनेट्स के साथ मिलकर एक किंगडम बना रहा था जहां वो सभी रह सके। ये देखकर नॉर्थ के लोग केन को खत्म करने का डिसाइड करते हैं और अपनी आर्मी भेज देते हैं, जिसमें वैंग भी था अपने दोस्तों के साथ। वो सभी जैसे ही किंगडम के पास पहुंचते हैं, एक इनकारनेट मॉयल्स उसके ऊपर तीरों से अटैक कर देता है। वैंक भी ट्रांसफॉर्म होता है और माइल्स से फाइट करने लगता है। माइल्स बुलेट की चोट ठीक करता है और जैसे ही उसके ऊपर सोल्जर्स बुलेट चलाने लगते हैं वो वहां से चला जाता है। नेक्स्ट डे सभी सोल्जर्स फाइट के लिए तैयार थे। फिर वो सभी किंगडम के ऊपर अटैक करने लगते हैं और साथ ही किंगडम से भी कैनन की मदद से अटैक होते हैं। कुछ देर बाद माइल्स सोल्जर्स पर पीछे से अटैक कर देता है और तीर मारकर सभी को खत्म करने लगता है, लेकिन सोल्जर माइल्स को एक ट्रैप में ले जाते हैं और तभी वैंक माइल्स के चेस्ट में होल कर देता है, लेकिन माइल्स एक सिग्नल देता है जिससे माइल्स की जगह पर एक ब्लास्ट होता है। वैंक उस ब्लास्ट से बच जाता है और माइल्स फिर से ठीक होने लगता है, लेकिन तभी वहाँ पिंक स्मोक आने लगता है और वैंक बताता है कि वो पॉइजन स्मोक है जिससे माइल्स मर जाता है। इससे पहले वो कुछ करते केन आ जाता है और सभी सोल्जर्स के सर ब्लास्ट कर देता है। तभी वहाँ वैंक आ जाता है और केन पर शूट करने लगता है, लेकिन उससे केन को कुछ नहीं होता। फिर केन बताता है कि उसने एक किंगडम बनाया है जहां ह्यूमन और बीस्ट साथ मिलकर रहते हैं। वैंक समझ जाता है कि केन अपनी सारी इंसानियत खो चुका है। फिर वैंक वुल्फ में बदल जाता है और केन पर अटैक कर देता है, लेकिन केन अपने बहुत सारे डुप्लीकेट बना लेता है जिससे वो वैंक को घायल कर देता है।
तभी सूरज निकलता है और वैंक ह्यूमन फॉर्म में आ जाता है। तभी यूमिका आ जाती है और वैंक को याद दिलाती है कि वो अभी एक ह्यूमन है, कोई मॉन्स्टर नहीं। यूमिका को देखकर केन को एलन की याद आती है, जो हमेशा से सिर्फ वैंक से प्यार करती थी, जबकि केन भी उसी से प्यार करता था। अब केन गुस्से से पागल हो जाता है और यूमिका पर अटैक कर देता है, लेकिन वैंक उसके अटैक को रोक लेता है और केन के फेस पर एक जोरदार पंच मारता है, जिससे केन दूर जाकर गिरता है। अब केन खड़ा होता है और अपनी किंगडम पर नॉर्थ का फ्लैग लगा देखता है और वहां से गायब हो जाता है। फिर हम देखते हैं कि नॉर्थ वेस्ट से आने वाली मुसीबत के लिए तैयारी कर रहे होते हैं। दूसरी तरफ वैंक और यूमिका दोनों मैजिकल बीस्ट को ढूंढने निकल जाते हैं और हम देखते हैं कि केन भी कुछ प्रिपरेशन कर रहा होता है। लेकिन ये वीडियो यहीं पर खत्म होती है। अगर आपको आगे की स्टोरी जाननी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।